नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में सबसे ज्यादा वोटिंग छियासठ प्रतिशत सिंहभूम सीट पर, सबसे कम पलामू में उनसठ प्रतिशत। आम चुनाव के चौथे चरण में झारखंड की चार लोकसभा सीटों पर भी वोटिंग हुई। अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित तीन सीटों सिंहभूम, खूंटी और लोहरदगा के अलावा अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित पलामू लोकसभा सीट पर भी वोटिंग हुई। सबसे ज्यादा मतदान सिंहभूम सीट के मतदाताओं ने किया है। सिंहभूम सीट पर छियासठ पॉइंट नौ पाँच फीसदी लोगों ने अपना मताधिकार का इस्तेमाल किया है। वहीं सिंहभूम के बाद खूंटी लोकसभा सीट पर सबसे ज्यादा वोटिंग हुई है। यहाँ पैंसठ पॉइंट आठ दो फीसदी लोगों ने मतदान किया है। वहीं लोहरदगा में बासठ पॉइंट छः जीरो फीसदी मतदाताओं ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया, जबकि पलामू में सबसे कम उनसठ पॉइंट नौ नौ फीसदी लोगों ने वोट डाले हैं। बता दें, सोमवार को इन चार लोकसभा सीटों पर शांतिपूर्वक मतदान संपन्न हो गया है। सभी लोकसभा क्षेत्रों में मतदाताओं का उत्साह देखते ही बन रहा था। खासकर आदिवासी बहुल इलाकों में मतदाताओं ने बढ़ चढ़कर लोकतंत्र के महापर्व में अपना योगदान दिया है। सिंहभूम लोकसभा सीट के कई बूथों पर शाम पाँच बजे के बाद भी बड़ी संख्या में मतदाताओं की लंबी कतार लगी थी। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के पीएस संजीव लाल की रिमांड बढ़ी। झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री के पीएस संजीव लाल और उनके नौकर जहांगीर की रिमांड को कोर्ट ने पाँच दिन और बढ़ा दिया है। ईडी ने कोर्ट में दोनों की रिमांड की मांग की थी, जिसे कोर्ट ने स्वीकार कर पाँच दिन और बढ़ा दिया है। इन दोनों की रिमांड तेरह मई को समाप्त होने वाली थी। ईडी ने दोनों को मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में गिरफ्तार किया था। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के पीएस संजीव लाल और उनके नौकर जहांगीर को ईडी ने 16 घंटे की लंबी पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया था। ईडी ने इन दोनों के ठिकानों पर छापेमारी कर 35 करोड़ से अधिक की राशि जब्त की थी। गिरफ्तारी के बाद जब ईडी संजीव लाल को झारखंड सचिवालय में उनके कार्यालय कक्ष लेकर गई थी तो ईडी ने वहां से भी दो लाख रुपए जब्त किया था। खराब रास्ते को लेकर वोट बहिष्कार की जीत पर अड़े टुंडी के ग्रामीण। लोकसभा चुनाव को देखते हुए जनता भी अब अपनी मांगों को लेकर सड़क पर उतरने लगी है। बता दें, टुंडी प्रखंड के बरवाटांड़ पंचायत के कमारडीह से बरवाटांड़ पथ निर्माण की मांग को लेकर अब जनता विरोध प्रदर्शन पर उतर आई है। इस गांव के बड़ी संख्या में पुरुष महिलाएं सोमवार को करमडीह के पास विरोध प्रदर्शन किया और रोड नहीं तो वोट नहीं के नारे को बुलंद किया है। इस दौरान बड़ी संख्या में महिलाएं भी शामिल थी। यह रास्ता करमडीह से पश्चिम की ओर जाता है, जिसकी स्थिति काफी जर्जर है। इसका पुनर्निर्माण पिछले दस वर्षों से नहीं हुआ है, जिससे कि सड़क पर बड़े-बड़े गड्ढे और बोल्डर निकल आए हैं।
वोट करने आ रहे युवक की मौत। गुमला ज़िले के बनालाता में मतदान करने के लिए बूथ पर आ रहे एक दंपति सड़क हादसे का शिकार हो गया है। हादसे में पति की मौत हो गई जबकि पत्नी घायल हो गई है। बताया जा रहा है कि ये लोग वोट डालने बनालाता बूथ पर आए थे। ये लोग अपने साथ कोई पहचान पत्र लेकर नहीं आए थे। मतदान केंद्र में निर्वाचन पदाधिकारी ने उसे पहचान पत्र लाने के लिए कहा। दंपति वापस घर चला गया और पहचान पत्र लेकर वोट डालने बूथ पर आ रहे थे, तभी एक पिकअप गाड़ी ने उसे कुचल दिया, जिससे पति की मौत हो गई है। झारखंड मौसम। मौसम विभाग ने कहा है कि झारखंड में अगले पाँच दिनों में अधिकतम तापमान में धीरे धीरे तीन से पाँच डिग्री सेंटीग्रेड तक की वृद्धि हो सकती है। चौदह मई को झारखंड के उत्तर पूर्वी भागों में कहीं कहीं गरज के साथ हल्के दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। इसके बाद 15 से 18 मई तक आसमान मुख्यतः साफ़ रहेगा, मौसम शुष्क रहेगा। वहीं 19 मई को फिर उत्तर पूर्वी भागों में गरज के साथ हल्के दर्जे की वर्षा हो सकती है। बता दें, राजधानी रांची में 15 मई तक आंशिक बादल छाए रहेंगे, लेकिन मौसम शुष्क ही रहेगा। वहीं 16 मई से आसमान भी साफ़ हो जाएगा। अधिकतम तापमान 36 से उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड और न्यूनतम तापमान 24 से 27 तक रहने का अनुमान है। रांची स्थित मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने कहा है कि पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य में कहीं कहीं गरज के साथ हल्के दर्जे की वर्षा हुई है। हेमंत सोरेन को ईडी कोर्ट से झटका, जमानत याचिका खारिज। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन को पीएमएलए कोर्ट से झटका लगा है। कोर्ट ने सोमवार को पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की जमानत याचिका खारिज कर दी है। बता दें, बड़गाई अंचल की 8.5 एकड़ ज़मीन मामले में पूर्व सीएम हेमंत सोरेन ने पीएमएलए कोर्ट से जमानत मांगी थी। उनकी याचिका पर सुनवाई के बाद कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया है। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन फ़िलहाल बड़गाई अंचल की ज़मीन से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जेल में बंद हैं। उनका दावा है कि उन्हें झूठे मामले में केंद्रीय जाँच एजेंसी प्रवर्तन निदेशालय ने फंसाया है। जिस कथित ज़मीन घोटाले के मामले में उनको गिरफ़्तार किया गया, उस ज़मीन से उनका कोई वास्ता नहीं है। कांग्रेस अध्यक्ष का झारखंड दौरा, कल्पना सोरेन पैर छूकर लिया आशीर्वाद। झारखंड मुक्ति मोर्चा की नेत्री कल्पना सोरेन ने सोमवार को कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का रांची पहुँचने पर पैर छूकर प्रणाम किया और आशीर्वाद लिया। मल्लिकार्जुन खड़गे एक दिवसीय झारखंड दौरे पर रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पहुँचे थे। लातेहार और बरही में चुनावी सभा को मल्लिकार्जुन खड़गे ने संबोधित किया। उनके साथ चुनावी सभा के मंच को कल्पना सोरेन ने भी साझा किया है। कल्पना सोरेन की तस्वीर इसको लेकर काफ़ी वायरल हो रही है। लातेहार में भाजपा पर जमकर बरसे कांग्रेस अध्यक्ष। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे सोमवार को लातेहार पहुँचे। मल्लिकार्जुन खड़गे ने चतरा लोकसभा से प्रत्याशी के एन त्रिपाठी के पक्ष में चुनावी सभा किया है।
इस मौके पर कल्पना सोरेन, प्रत्याशी के एन त्रिपाठी समेत इंडिया गठबंधन के कई नेता उपस्थित रहे। बता दें, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने लातेहार में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि यह लड़ाई बड़ी है, यह लड़ाई देश के जमहूरियत को बचाने के लिए है, संविधान को बचाने के लिए है। उन्होंने कहा है कि आरएसएस के पॉलिसी को लागू करने वाला मोदी है। मैं बारह बार चुनाव जीता हूँ, आखिरी में कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष हूँ। मैं कभी नहीं बदला क्योंकि मेरा उसूल पर विश्वास है। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि सत्तर वर्षों में कांग्रेस कुछ नहीं करती तो आप शासन में नहीं होते। पलामू में भिड़े आरजेडी और बीजेपी समर्थक। झारखंड में लोकसभा की चार सीटों पर मतदान हुई। मिल रही जानकारी के अनुसार रामसुदवा बूथ पर बीजेपी और आरजेडी समर्थक भिड़ गए हैं, जिसके बाद वहां कुछ देर के लिए मतदान प्रभावित हो गया। हालाँकि जल्द ही सुरक्षा बलों ने उपद्रवियों को बूथ से खदेड़ दिया है। बड़ी संख्या में पुलिस बल के साथ थाना प्रभारी ने खुद मोर्चा संभाल लिया, जिसके बाद मतदान केंद्र पर जल्द ही शांतिपूर्ण तरीके से मतदान बहाल हो गया। आपको बता दें, पलामू लोकसभा सीट के सांसद बीडी राम को मतदान देने के लिए आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने बीजेपी के एक पुरानी कार्यकर्ता ममता भुइयां को चुनाव मैदान में उतार दिया है। पलामू में इंडिया अलायंस की सजा प्रत्याशी आरजेडी की ममता भुइयां बीजेपी के बीडी राम को टक्कर दे रही है। Cm champai Soren ने परिवार के साथ किया मतदान। देश में लोकसभा चुनाव चल रहा है। देश में चौथे चरण और झारखंड में पहले चरण के लिए वोट डाले गए। इस चरण में कई दिग्गजों के किस्मत ईवीएम में कैद हो गए हैं। वहीं कई दिग्गज अपने प्रत्याशियों को जिताने के लिए मतदान का प्रयोग कर रहे हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने भी अपना मताधिकार का प्रयोग किया है। सुबह दस बजे अपने घर के समीप उत्क्रमित मध्य विद्यालय जिलिंगोड्डा मतदान केंद्र पहुंचे। यहां बूथ संख्या 220 पर वो वोट डाले। वो अपने परिवार के साथ वोट करने पहुंचे थे। उनके साथ पत्नी मानको सोरेन और पुत्र समेत घर के अन्य सदस्य भी पहुंचे थे, जिन्होंने अपना मताधिकार का प्रयोग किया है। सभी लोगों में इस महापर्व का उत्साह देखा गया। वोट डालने के बाद मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कहा है कि आपका मौलिक अधिकार है। उन्होंने आम लोगों से मतदान करने की अपील की है। मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने अपने परिवार के साथ किया मतदान। झारखंड सरकार के मंत्री मिथिलेश ठाकुर सब परिवार पलामू लोकसभा क्षेत्र के गढ़वा के कल्याणपुर में बूथ संख्या 206, 207, 208 और 209 पर वोट देने पहुंचे। वहीं मंत्री ने सपरिवार अपने बूथ संख्या 207 पर मतदान किया। इस दौरान उनकी बेटी प्रत्यक्षा पहली बार वोट दी। इस मौके पर बड़ी संख्या में मतदाताओं की भीड़ देखी गई। क्या युवा, क्या बुजुर्ग, क्या महिला सभी वोट देने के लिए उत्साहित दिखे। इस मौके पर मंत्री मिथिलेश ठाकुर की बेटी प्रत्यक्षा ने कहा है कि इस बार महिला उत्थान के लिए हमने पहली बार मतदान किया है। वहीं मंत्री की पत्नी ने कहा है कि जो लोकहित में काम करे उन्हीं को वोट देना चाहिए।
चारों सीटों पर इंडिया गठबंधन प्रत्याशियों की जीत हुई सुनिश्चित। जेएमएम लोकसभा चुनाव 2024 के चौथे चरण में प्रदेश के चार संसदीय सीटों पर मतदान कार्य सोमवार को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हुआ है। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने चारों ही सीटों पर इंडिया गठबंधन की ओर से अधिकृत प्रत्याशियों की जीत सुनिश्चित होने का दावा किया है। पार्टी के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि इन सीटों पर हुए मतदान से स्पष्ट हो गया है कि आने वाले 10 लोकसभा क्षेत्रों का परिणाम क्या होगा। उन्होंने मतदाताओं को बधाई देने के साथ आभार व्यक्त किया है। बता दें, झामुमो नेता ने कहा है कि भाजपा के प्रति जो क्रोध एवं असंतोष था, उसे मतदाताओं ने अपने वोट से व्यक्त किया है। ऐसा कर मतदाताओं ने झारखंड की अस्मिता और न्याय तथा संविधान एवं लोकतंत्र बचाने के लिए जो संघर्ष शुरू किया है, वह निर्णायक होगा। ईडी ने कोर्ट को बताया, नीचे से ऊपर तक के अफसरों के बीच होता था बंटवारा। टेंडर कमीशन घोटाला में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने अनुसंधान में कई महत्वपूर्ण तथ्यों की जानकारी जुटा ली है। ईडी ने इस मामले में पूर्व में गिरफ्तार मंत्री आलमगीर आलम के निजी सचिव संजीव लाल व संजीव लाल के नौकर जहांगीर आलम से छह दिनों तक पूछताछ के बाद पीएमएलए कोर्ट में रिमांड अवधि बढ़ाने के लिए जो आवेदन दिया, उसमें कोर्ट से कई महत्वपूर्ण जानकारी साझा की है। ईडी ने कोर्ट को बताया है कि ग्रामीण विकास विभाग में नीचे से ऊपर तक के कई अधिकारियों का एक गिरोह टेंडर कमीशन घोटाले में शामिल था। इनके बीच टेंडर के कमीशन का बंटवारा होता था। इन छह दिनों की अवधि में कुछ और छापेमारी हुई है, जिसमें टेंडर कमीशन घोटाले से संबंधित महत्वपूर्ण दस्तावेज, डिजिटल साक्ष्य भी बरामद हुए हैं। झारखंड में सातवें चरण के लिए सोमवार को 18 ने किया नामांकन। सोमवार को सातवें चरण के लिए झारखंड में 18 प्रत्याशियों ने नामांकन किया है। सातवें चरण में झारखंड के राजमहल, दुमका और गोड्डा लोकसभा में चुनाव होना है। सोमवार को राजमहल से पाँच, दुमका से सात और गोड्डा से छह प्रत्याशियों ने नामांकन किया है। बता दें, अब तक सातवें चरण में छत्तीस प्रत्याशियों ने नामांकन किया है। अब तक राजमहल से दस, दुमका से दस और गोड्डा से सोलह प्रत्याशियों ने नॉमिनेशन किया है। वहीं 14 मई को सातवें चरण के नॉमिनेशन का आखिरी दिन है। 15 मई को स्क्रूटनी और नाम वापसी की अंतिम तिथि 17 मई है। उक्त जानकारी मुख्य नियोजन पदाधिकारी के रवि कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। झारखंड हाई कोर्ट की टिप्पणी, रांची में ट्रैफिक पुलिस के कई जवान अवैध वसूली में लगे रहते हैं। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस ए के राय की खंडपीठ में रांची में ऑटो से एक महिला की मौत होने मामले में दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि रांची में बिना परमिट वाले ऑटो के परमिशन पर रोक लगाए और उन पर कार्रवाई करे। अदालत ने नाराजगी जताते हुए कहा है कि ट्रैफिक पुलिस के कई जवान अवैध वसूली में लगे रहते हैं। वीआईपी मूवमेंट होने पर ही वे सक्रिय रहते हैं। मामले में अगली सुनवाई तेरह जून को निर्धारित की गई है। सुनवाई के दौरान अदालत में ट्रैफिक एसपी उपस्थित थे।
संताल में बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान और कार्रवाई संभव नहीं। झारखंड हाई कोर्ट में राज्य के संताल परगना क्षेत्र में बांग्लादेशी घुसपैठी के खिलाफ कार्रवाई की मांग वाली याचिका पर सोमवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार ने कहा है कि संताल परगना में बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान और सीएए के तहत कार्रवाई संभव नहीं है। सीएए से नागरिकता मांगने वालों की जाँच पड़ताल के बाद भारत की नागरिकता दी जाएगी। बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान करने एवं उन पर कार्रवाई के लिए सीएए नहीं है। राज्य सरकार की ओर से बताया गया है कि एक प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है, जिसमें केंद्र सरकार के सहयोग से बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान की जाएगी। इस पर हाई कोर्ट ने केंद्र सरकार के अधिवक्ता से कहा है कि बांग्लादेशी घुसपैठी की पहचान करने का मामला गंभीर है, इसलिए इस पर केंद्र सरकार से निर्देश लेकर जवाब दाखिल करे। मामले की अगली सुनवाई पाँच जून को होगी। गुमला में वोट देने पहुँचा बांग्लादेशी घुसपैठिया फरार। गुमला में सोमवार को पालकोट के बूथ नंबर 28 पर कंदर्प उच्च विद्यालय में आईडी कार्ड लेकर वोट देने पहुँचे एक बांग्लादेशी घुसपैठिए की पहचान हुई है। यहाँ आमिर खान नामक युवक मतदाता संख्या चार की पर्ची लेकर वोट देने पहुँचा तो स्थानीय बूथ एजेंटों ने नया चेहरा देखकर युवक से मतदान की प्रक्रिया में शामिल होने से पूछताछ शुरू की। इसके बाद युवक घबरा गया। कड़ाई से पूछताछ की गई तो उसने स्वीकार किया है कि वह बांग्लादेशी नागरिक है। तलाशी के क्रम में उसके पास से एक आधार कार्ड बरामद किया गया, जिसमें उसका पता गुमला के पालकोट प्रखंड के टेंगरियागढ़ बगीचा अंकित है। बाबा मंदिर में मिले नवजात को गोद लेने के लिए बढ़ रहे हाथ। देश भर में मिलने वाले नवजातों को गोद लेने के लिए कई लोग आगे आते हैं, मगर उन्हें एक प्रक्रिया के तहत ही बच्चे को सौंपने का प्रावधान है। बच्चे को लेने के बाद उसकी देखभाल व लालन पालन में कोई कमी नहीं रहे, इसके लिए पूरी ज़िम्मेदारी के साथ बच्चे को नियम पूर्वक किसी को सौंपा जाता है। बता दें, बाबा मंदिर के महिला शौचालय में पाए गए नवजात को गोद लेने के लिए कई लोग अपनी इच्छा ज़ाहिर कर रहे हैं। लोग बाबा मंदिर आकर गोद लेने की प्रक्रिया के बारे में जानकारी ले रहे हैं। बाबा मंदिर के मुख्य प्रबंधक रमेश परिहस्त ने इच्छा ज़ाहिर करने वाले लोगों से प्रशासनिक स्तर से नियम पूर्वक पहल करने की बात कही है। फ़िलहाल बरामद उक्त नवजात का सीडब्ल्यूसी के देखरेख में सदर अस्पताल के एसएनसीयू में इलाज चल रहा है। अध्यापक संघ ने की ग्रीष्मावकाश में परिवर्तन की मांग। झारखंड राज्य प्रशिक्षित सहायक अध्यापक संघ का एक प्रतिनिधिमंडल सोमवार को डीईओ डॉक्टर गोपाल कृष्ण झा एवं डीएससी राजेश कुमार पासवान से मिला। प्रतिनिधिमंडल में शामिल संघ के प्रदेश प्रधान सचिव सुमन कुमार ने घोषित ग्रीष्मावकाश पाँच जून की जगह 22 जून तक करने का आग्रह किया, ताकि शिक्षक इस अवकाश का उपभोग बेहतर ढंग से कर सके। उन्होंने कहा है कि अधिकारियों ने ग्रीष्मावकाश में परिवर्तन करने का आश्वासन दिया है। साथ ही सहायक अध्यापकों के चार प्रतिशत मानदेय में वृद्धि पर भी चर्चा की गई। यथाशीघ्र ही चार प्रतिशत देने पर सहमति बनी है। सेवा पुस्तिका के संधारण पर भी यथाशीघ्र कार्रवाई करने का आश्वासन मिला है।
असम के मुख्यमंत्री 15 मई को आ रहे झारखंड। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा 15 मई को हजारीबाग, कोडरमा और धनबाद लोकसभा क्षेत्र में जनसभा को संबोधित करेंगे। शर्मा रामगढ़ जिले के रजरप्पा डीएवी मैदान में गुरुवार 11 बजे से आयोजित जनसभा संबोधित करेंगे। इस अवसर पर लोकसभा प्रभारी शशि भूषण भगत, एनडीए प्रत्याशी मनीष जायसवाल, रामगढ़ जिला अध्यक्ष प्रवीण मेहता, हजारीबाग जिला अध्यक्ष विवेकानंद सिंह भी मौजूद रहेंगे। बता दें, असम के सीएम गिरिडीह जिले के जमुआ विधानसभा के ब्लॉक मैदान देवरी में साढ़े बारह बजे से आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। कोडरमा संसदीय क्षेत्र में कल्पना सोरेन आज और 15 को tejshwi Yadav करेंगे सभा। कोडरमा संसदीय क्षेत्र में 14 और 15 मई को इंडिया गठबंधन के दिग्गजों का जमावड़ा लगेगा। गठबंधन की ओर से माले प्रत्याशी विनोद सिंह के समर्थन में 14 मई को तीसरी के गांधी मैदान में चुनावी सभा होगी। इस सभा में मुख्य रूप से पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन मुर्मू मौजूद रहेंगी। उनके साथ राज्यसभा सांसद सरफराज अहमद और राजधनवार से पूर्व विधायक राजकुमार यादव सहित कई नेता मौके पर मौजूद रहेंगे। बताते चले कि विनोद सिंह के नामांकन में कल्पना सोरेन मौजूद थी। वहीं बिहार विधानसभा में विपक्ष के नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री tejshwi Yadav 15 मई को झारखंड में चार चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। tejshwi Yadav 15 को चतरा लोकसभा के हंटरगंज हाई स्कूल में बारह बजकर चालीस मिनट पर, ब्लॉक मैदान बरही हजारीबाग में एक बजकर पैंतीस मिनट पर, पेसरा तांड मैदान बेंगाबाद गिरिडीह में दो बजकर तीस मिनट पर और तीन बजकर पच्चीस मिनट पर कोडरमा लोकसभा के माधव तांड पावर हाउस ग्राउंड पंडीहाडी जयनगर कोडरमा में जनसभा को संबोधित करेंगे। धन्यवाद।